Hello welcome to my friends and my dear student. तो आज फिर आपके सामने जो है spoken english की जो फ्री बैच मैंने स्टार्ट किया है इंग्लिश सीखने, पढ़ने और उसको बोलने के लिए। तो जो भी बैच स्टार्ट किया इस बैच को आप ज़रूर ज्वाइन करिए। इसमें हम इंग्लिश की बहुत अच्छी तरीके से एकदम स्टार्टअप से लेकर के एडवांस लेवल तक हम साठ दिन तक पूरा इंग्लिश ख़त्म कर देंगे। इसके साथ साथ मैं टेंस की फ्री बैच स्टार्ट किया हूँ, जो जिसमें मैं टेंस को पूरा ख़त्म करूँगा और सारे यूजेज को भी ख़त्म करूँगा। दो बैच मैंने स्टार्ट किया, हफ्ते में इसकी एक प्रतिदिन एक ना एक वीडियो आएगी ज़रूर, चाहे इसमें किया है चाहे उसमें किया है, हर दिन हफ्ते में पूरे सातों दिन कहने का मतलब एक एक वीडियो आएगी। तो इस बैच को ज़रूर ज्वाइन किया, आपको बहुत लाभ मिलेगा। ये आज आपकी चौथी क्लास, पांचवी क्लास है, चौथी क्लास हो गई, जिसमें हमने बताया था आपका नंबर कैसे एक चौथाई जैसे होता है, दो तिहाई को इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं, चौगुना हो, दो गुना हो, तीन गुना हो तो क्या बोल सकते हैं, डबल तिबल जैसे बोलते हैं, ये सारी चीज़ें। और आपको मिलियन, विलियन, थाउजेंड, हंड्रेड या नंबर को अंश भाग और ये जो भी चीज़ें होती हैं उसको मैंने डिस्कस किया था। बाकी पिछली वीडियो आप जरूर डिस्क्रिप्शन में सारी प्लेलिस्ट है, उसको ज़रूर चेक कर लेना और टेलीग्राम चैनल की भी लिंक है नीचे। मैं संतोष कुमार पटेल और आप देख रहे हैं TECHNO plus STUDY चैनल, जिस पर हम एजुकेशन पर्पज से वीडियो बनाते रहते हैं, चाहे मोबाइल कंप्यूटर टेक्नोलॉजी हो या आपका ट्वेल्थ तक कंपटीशन लेवल की ट्रिकी वीडियो हो। पूरी प्लेलिस्ट ऑल सब्जेक्ट की नीचे डिस्क्रिप्शन है, एक बार चेक करना। तो मैं आज यहाँ पर पढ़ाने वाला हूँ आपको punctuation. Punctuation आपको पता होगा, punctuation जो है आपके हाई स्कूल में ये आपका एक क्वेश्चन आता है, मतलब एक प्रश्न आता है जिसको आपको केवल चिन्हों का प्रयोग होता है, विराम चिन्ह। Punctuation मतलब विराम चिन्ह। जो विराम क्या होता है, जब हम कहीं पर रुके, थोड़ा बहुत मैं बोल रहा हूँ बोल रहा हूँ और थोड़ा सा रुक गया तो वही आपका विराम होता है। तो विराम चिन्हों का हम कहाँ पर जहाँ विराम करें, मतलब रुके थोड़ा सा, वहाँ पर कोई ना कोई चिन्ह का प्रयोग करेंगे, तो वही चिन्हों का प्रयोग हम अंग्-, मतलब अंग्रेजी में जो यूज करेंगे उसको punctuation मार्क बोलेंगे। तो punctuation मार्क आपका यहाँ पर मैंने आठ टाइप का punctuation मार्क लिखा है, जिसका प्रयोग करके आप हाई स्कूल की परीक्षा में दो नंबर आराम से लाएंगे। कुछ भी मेहनत नहीं पड़ेगी, आप पूरी वीडियो स्टे रहिएगा, आपको पता चल जाएगा। और ये आपका spoken english में भी आपको पता होना चाहिए आखिर कौन सी चीज़ें कहाँ पर हमें यूज करना है। तो यहाँ पर चलते हैं, देखते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं नंबर एक पर आपका क्वेश्चन मार्क। नंबर एक पर क्या लेते हैं, question mark, question, question mark को आप बोलते हैं क्या, प्रश्नवाचक चिन्ह, प्रश्नवाचक चिन्ह। प्रश्नवाचक चिन्ह आखिर कब लगता है, आपको ऐसे नाम से ही पता चले। जब कभी भी प्रश्न पूछा जाए, ऐसे सेंटेंस हो, ऐसा वर्ड हो, ऐसा सेंटेंस हो, ऐसा वर्ड हो, मतलब कोई भी बात बोली जा रही है उसमें अगर प्रश्न पूछ उठाता, उसमें प्रश्न ही की भाव व्यक्त हो रहा है कि इसमें ऐसा लग रहा है कि प्रश्न बोला, जैसे बोला मैं तुम्हारा क्या नाम है, तो ये प्रश्न का एक हुआ। व्हाट इज़ योर नेम क्या हुआ, प्रश्न हुआ। इसी तरीके से आप वेयर आर यू गोइंग मतलब आप कहाँ जा रहे हैं या आप क्या करते हैं, तो क्या, क्यों, कब, कैसे, ये सारी चीज़ें जो कुछ भी आ जाए जब, तो हमें इस चिन्हों का प्रयोग किए बिना सेंटेंस अधूरा रहता है, मतलब वो गलत माना जाता है। तो इसका चिन्ह आपका इस तरीके से होता है, आपको पता होना चाहिए। इसका सिंबल जो होता है आपको ऐसे हँसी हाशिया की तरह होता है, इस तरीके से चिन्ह का प्रयोग होता है। इसको आप कहीं पर भी लगा सकते हैं, जैसे who are who are you, ठीक, हु आर यू यहाँ पर प्रयोग करेंगे। और भी बहुत सारी चीज़ें हम प्रयोग कर सकते हैं। ये हो गया। दूसरा प्रयोग करते हैं, व्हाट इज ही डूइंग, यहाँ पर भी। तो ये जो भी ये शब्द हमने प्रयोग, मतलब जो भी सेंटेंस हमने बताए, ये आपका देखिए इसमें लास्ट में आपका सिंबल लग गया है। जब कभी भी प्रश्न पूछा जाए तो क्वेश्चन मार्क का प्रयोग करेंगे। हमेशा याद रख लीजिए, जो अगर आप इंग्लिश में अर्थ निकाल लेते हैं तो अच्छी बात है, नहीं निकाल पाते तब भी समझ लें, जहाँ कहीं भी ये चिन्ह लगा रहता है इसी को क्वेश्चन मार्क बोलते हैं, इसी को प्रश्नवाचक चिन्ह बोलते हैं। दूसरे चिन्ह की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा चिन्ह हमारा जो ये है, इसका नाम क्या है तो मैं लिखता हूँ नंबर दो, exclamation, exclamation mark, exclamation mark, जिसको हम बोलते हैं क्या, विस्मयादि या विस्मयबोधक या विस्मयादि बोधक चिन्ह, ये होगा। इस चिन्ह का जो रूप कैसे होगा, इस तरीके से होगा। ये आपका ऐसे ऊपर से होगा, उसके नीचे बिंदी होगी, ये ध्यान रखिए कि इस तरीके से ये चिन्ह होगा। तो इस चिन्ह का प्रयोग हम कब करेंगे, उसमें मैंने बोला जब प्रश्न बोला जाए, जब किसी वाक्य में, किसी सेंटेंस में, किसी वर्ड में आपका जब प्रश्न पूछा जाए तो प्रश्नवाचक। लेकिन इसमें क्या होता है, जब हमारे दिल से, दिमाग से, मतलब कहने का मतलब मेरे भाव, जब भाव जो है अचानक में एक एक में आपके अंदर से कोई दुख भाव प्रकट हो रहा है, कोई दुख हो गया, कोई सुख हो गया, कोई विलाप होने लगा, कोई मतलब दुख सुख या खुशी, ये भी हो सकता है, खुशियाँ भी हो सकती है, हंसी भी आ सकती है, जो भी भाव अचानक एकाएक प्रकट होते हैं हमारे भाव से। जैसे मैंने किसी शेर को देखा, ओ माय गॉड बोला, तो ये क्या हो गया हमारा एक विस्मय बोधक का एक भाव प्रकट हो गया। अभी बोला ओ वाओ, गुड शॉट मैं बोला तो ये आपका खुशी का भाव हो गया। तो जब कभी भी अंदर से जो भाव प्रकट हो जाए, एकाएक जो भाव हमारे, मैंने कोई देखा अचानक में कोई भाव निकला, मैं देख ऐसा रहो ऐसे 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 लगा ओ माय गॉड डर गया, कुछ भी हो गया। तो जब कभी भी ओह आ ई वाओ कुछ भी शब्द जो प्रयोग होते हैं, जो मतलब भाव प्रकट हो जाए, तो उस उसके किनारे जो सिंबल लगता है, मतलब उस शब्द के किनारे जो लगता है वो हमारा इसका चिन्ह लगेगा। इसका देखते हैं कोई शब्द, बहुत सारे चिन्ह हैं। गॉड ब्लेस यू, ये लग गया। गॉड ब्लेस यू मतलब भगवान आपका भला करे, भगवान आपको दीर्घायु दे, इस तरीके से। तो ये हो गया। उसके बाद हम देखते हैं वाव, क्या वाव, तो यहाँ वाव इसे बोलेंगे वाव, जो शब्द बोल रहे हैं उसी के भाव करना, वाव वंडरफुल, वाव वंडरफुल, ठीक है। ये भी ये शब्द जो हो गए, वाव वंडरफुल हो गया, ठीक है। कामा लगा देते हैं, वाव हो गया, वंडरफुल हो गया। आपका हाउ डेयर ही प्रयोग कर सकते हैं, हाउ डेयर ही, उसकी इतनी हिम्मत। देखिए भगवान आपके भला करे, वाह वाह वंडरफुल, आश्चर्यचकित, हाउ डेयर ही, उसकी इतनी हिम्मत, इस तरीके से जब कभी भी अंदर से भाव जो प्रकट होता है, कहने का मतलब मैं बोल रहा हूँ भाव, चाहे वो दुख में हो, चाहे वो सुख में हो, चाहे खुशी में हो, चाहे हंसी में हो, चाहे वो आपका शोक में हो, चाहे विलाप में हो, ये सारी चीज़ें जो शब्द के साथ भाव प्रकट हो, उसी में आपको ये चिन्ह लगाना है, आपका एक्सक्लेमेशन वाला चिन्ह लगाना है। एक्सक्लेमेशन सिंबल ये आपका था मार्क। चलते हैं अगला चिन्ह कौन सा है। अगला चिन्ह देखिए आपका, अगला चिन्ह हमारा है यहाँ पर, ये बिंद की तरह है, इसको बोलते हैं फुल स्टॉप। क्या इसको फुल स्टॉप बोलते हैं, जिसको हम नाम देते हैं क्या, पूर्ण विराम। क्या बोलते हैं, पूर्ण विराम, पूर्ण विराम। पूर्ण विराम का चिन्ह जो होता है आपको पता होगा कैसे होगा, इस तरीके से होगा, बिंदी की तरह होता है, नीचे वो भी कहाँ नीचे होता है, ठीक है। कोई शब्द को जब हम ख़त्म कर देते हैं तो हम जब कोई वाक्य हमने पूर्ण कर दिया, पूरा कर दिया, तो हम वाक्य को पूरा कर देते तो हम पूर्ण वहाँ पर पूर्ण विराम लगा देते हैं, मतलब फुल स्टॉप लगा देते हैं। फुल स्टॉप हमें वहाँ लगाना होता है। जैसे कि मैं बोल रहा हूँ आपका, आपका I am coming बोल दिया, I am I am coming, मैं आ रहा हूँ, तो ये पूरा हो गया ना, तो इसको फुल स्टॉप यहाँ पर लगा दीजिए लास्ट में। और कुछ भी बोल सकते हैं, यहाँ पर बोल सकते हैं Ram is a good boy, Ram is a good boy. यहाँ पर पूरा सेंटेंस हो गया पूरा, तो पूरा मतलब सेंटेंस पूरा हो जाए, वो ख़त्म हो गया, जिसको बोलते हैं सेंटेंस वो ख़त्म हो गया। मैं बोल रहा हूँ राम एक अच्छा लड़का है, बस ख़त्म, बात उसकी ख़त्म हो गई, राम एक अच्छा लड़का है। अभी उसको बोला जाता है वह एक घर में रहता है, तो वो भी सेंटेंस पूरा हो गया, घर में रहता है, कुछ बचा तो नहीं है, बोल दिया गया घर में रहता है। अभी बोलता वह घर, तो ये पूरा नहीं है, वह घर, अब घर तो कोई बात ही नहीं, तो वह घर में रहता है, वह घर में बोल दिया तभी पूरा नहीं, घर में रहता है बोल तो दिया गया पूरा। जब पूरा हो जाए तो फुल स्टॉप लगाते हैं, पूर्ण विराम लगाते हैं, मतलब पूरी तरीके से हम विराम ले लेते हैं वहाँ पर, उसी को हम पूर्ण विराम बोल देते हैं। तो ये हो गया। इसके बाद हम देखते हैं चार नंबर। चार नंबर पे हमारा है आपका कॉमा। कॉमा क्या बोलते हैं, कॉमा को आप अल्प विराम बोलते हैं, अल्प विराम। अल्प विराम का सिंबल जो होता है इस तरीके से होता है, नीचे की तरफ ऐसे होगा, नीचे की तरफ। तो अल्प विराम जो होता है मतलब अल्प विराम, अल्प मतलब थोड़ा, विराम मतलब रुकना, थोड़े से रुके कहीं पर, मतलब इतना बड़ा सेंटेंस है और हमें यहीं रास्ते में कहीं पर रुकना है, थोड़ी सी, इतना बड़ा सेंटेंस है यहीं कहीं पर रुकना हो, तो उस तरीके से जब अल्प विराम थोड़े से रुके, मतलब पूरा ना रुके, पूरा रुके तो पूर्ण विराम और थोड़ा रुके तो अल्प विराम, आधे में, तिहाई में, जहाँ पर भी रुके हम वहाँ पर अल्प विराम का प्रयोग करेंगे, जिसको बोलते हैं काल, कामा। मतलब हम रुक रुक कर बोल रहे हैं, राम और श्याम, गीता और सीता, मतलब मैं कि रुक करके कोई चीज़ बोल रहा हूँ तो वहाँ पर अल्प विराम का प्रयोग करेंगे, कॉमा का यूज करेंगे। क्या? कॉमा का। तो कॉमा के लिए हम कोई सेंटेंस यूज करते हैं, जैसे कि आपका राम कॉमा, मैंने बोला राम तो आगे बात बोलिए, अभी बोला यहाँ आओ, कम here, come here. अब यहाँ पर पूर्ण हो गया वाक्य, जो पूरा हो गया, जब वाक्य पूरा हो गया तो यहाँ पर पूर्ण विराम। देखिए यहाँ पर राम रुक गए, बोले यहाँ आओ, तो यहाँ आओ के बाद मैंने सेंटेंस को ख़त्म कर दिया, तो यहाँ पर पूर्ण विराम मतलब फुल स्टॉप, यहाँ पर अल्प विराम मतलब कॉमा यूज कर दिया मैंने, ठीक है। तो इस तरीके से और चीज़ें मैं देखता हूँ। इफ़ यहाँ लिखता हूँ, if he comes, if he comes, यदि वह आता है, बोला जा रहा है कि यदि वह आता है तो रुक जाए, रुक गया ना, बिना रुके तो बोल ही नहीं सकते। यदि वह आता है तो मैंने यहाँ पर रोका, बोला दिमाग पर अब क्या बोलने जा रहा हूँ अगला सेंटेंस। जब एक सेंटेंस पूरा हो जाए दोबारा बात बोलने चले तो वहाँ पर कामा यूज कर सकते हैं। तो इफ़ ही कम, तो if he comes I I will not come, I will not come. बोला जा रहा है कि अगर वह जा, अगर वह आता है तो मैं नहीं आऊँगा, अगर वह आता है तो मैं नहीं आऊँगा। बोला जा, अगर वह आता है तो रुक गया, तो मैं नहीं आऊँगा, पूरा सेंटेंस बोला गया, तो यहाँ पूर्ण विराम लगा दिए, अल्प विराम लगा दिए, इस तरीके से प्रयोग कर दिए। इसके बाद हम देखते हैं चार के बाद पाँच नंबर देखते हैं। पाँच नंबर हमारा कौन सा है? पाँच नंबर हमारा है क्यूटोशन मार्क, जिसको बोलते हैं quotation mark. Quotation mark, quotation mark हमारा है कोटेशन मार्क। कोटेशन मार्क को हम बोलते हैं क्या, सही से देखा जाए तो कोटेशन मार्क को हम कुल मिलाकर के एक अर्धांश बोलते हैं, मतलब एक कथन बोलते हैं, समझ लीजिए कथनांक वाला आपका एक डैश वाला, मतलब जो कोई बातें वचन कही गई हो, कथन कहा गया हो, कोई बात परिभाषा कही गई हो, किसी बात को कथन को हम उसमें रखें तो कथन वाला चीज़ ये होता है। ये कोटेशन वाला आपको समझना चाहिए, कथन वाले के अंदर कथन को अंदर रखने वाला। कथन क्या है, कथन के बाद भी हो सकती है, कथन हो सकता है, परिभाषा हो सकती है, को अंदर रखने वाला, ठीक है। इसका सिंबल दो प्रकार से होता है। कैसे? इसका दो प्रकार से होता है। एक आपको ध्यान देना है, एक आपका ऐसे ऊपर से आएगा नीचे बंद हो, नीचे यहाँ पर मुड़ेगा, ऊपर से आया नीचे, तो यहाँ पर मैंने कुछ लिखा तो यहाँ पर जब ख़त्म हो जाएगा तो नीचे जाएगा ऊपर, ये मतलब यहाँ पर खुलेगा तो यहाँ पर बंद होगा। ये होता है कोटेशन मार्क, जिसको बोलते हैं क्या, इन्वर्टेड कामाज। ये हुआ कामा तो ये हो गया इन्वर्टेड कामा। तो यानी किसी को हम कोटेशन मार्क बोलते हैं, इसी को हम इन्वर्टेड कामा बोलते हैं। तो हम इन्वर्टेड कामा का यूज इस तरीके से करेंगे जब कोई बात कही गई हो किसी द्वारा डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच में बोला जाता है कि उसने ऐसा कहा, उसने राम से कहा, कहा क्या कहा गया, उसी बात को जब बताया जाता है तो उसको हम इन्वर्टेड कामा में लिखा जाता है, उसमें देखिए डायरेक्ट में होता है। तो उसी तरीके से इसको हम यहाँ पर कथन वाले शब्द जो वाक्य होते हैं, जो परिभाषाएं होती हैं, जो आपका विचार होते हैं, उनको हम कोटेशन मार्क में लिखेंगे, यानी इन्वर्टेड कामा में लिखेंगे। जैसे कि मैं लिखता हूँ कोई चीज़ कि राम सेड, राम सेड, क्या Ram said, comma inverted comma, Ram said यहाँ पर रुक गए तो कामा लग गया। अब क्या बात बोली जा रही है उसको देखिए, बोला जा रहा है कि I am the I am the best, मैं अच्छा हूँ, ठीक हूँ, आई एम द बेस्ट, ठीक है। Ram said I am the best. यहाँ पर देखिए कामा इन्वर्टेड कामा को मैंने यहाँ पर ऐसे लाया, खोला और यहाँ पर ले जाकर के इसको मैंने बंद कर दिया। इसको ऐसे राउंड करना, देखिए यहाँ से आए तो फिर यहाँ पर चले गए, मतलब इसको इस तरीके इधर बढ़ा और इधर की तरफ मैंने जाकर कर दिया। तो बात समझ में आ गई होगी कि आपका किधर किधर सर होना चाहिए। नीचे की तरफ ये सर होना चाहिए, मतलब मोटा होना चाहिए, मुड़ना चाहिए, इधर ऊपर की तरफ मुड़ना चाहिए। तो इसी तरीके से ऐसे आ करके ऐसे जाकर फिर मुड़ गया। तो इस तरीके चक्र काट जाता है, कथन को समेट लेता है अपने अंदर। तो ये चिन्ह को आप याद रखिए कि ऊपर होता है नीचे होता है, ना याद रहे तो ध्यान दीजिए, ऐसे आइए, इसे आपको एंटी क्लॉकवाइज घड़ी के विपरीत चिन्ह में मतलब आपको चलना है। तो Ram said I am best, ठीक है, ये हो गया आपका। और भी चीज़ें हो सकती हैं, मैं दूसरा नहीं लिखूंगा। आप छठवां नंबर देखिए, छः नंबर क्या है, वीडियो बड़ा होगा इसलिए। छः नंबर में आपका बचता है ये के बाद ये वाला चिन्ह कॉलन, क्या बनता है, सेमी कॉलन और कॉलन, तो आपका आ गया कॉलन। कॉलन, कॉलन का मतलब क्या होता है कि आपका कॉलन ऐसा चीज़ है कि कॉलन का मतलब जो है जैसे कि आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए हम क्या यूज करेंगे, जैसे कि, जैसे कि लिए शब्द यूज करेंगे। और इसका सिंबल जो होता है इसको हम यूज कब करते हैं, जब व्यक्तियों और कोई चीज़ हो, मान लीजिए कोई व्यक्ति हो कोई चीज़ हो तो आप, या जगह हो, आज की सूची के बारे में बताना हो, किसी सूची के बारे में बताना हो तो इसका हम प्रयोग करेंगे। कोई सूची हो तो उसके बारे में बता रहे, चाहे व्यक्ति को हो, वस्तु को, स्थान को हो, किसी की सूची बताना हो तो इस तरीके से, जैसा कि इसका सिंबल होता है इस तरीके से दो बिंदियाँ होती हैं अनुपात की तरह, रेशियो की तरह चिन्ह इसका होता है, तब हम यूज करते हैं। जब इसकी सूची कोई बतानी हो तब, ठीक है, सूची बतानी हो तब, ठीक है, इस तरीके से सूची के लिए। सूची आपका कोई भी हो सकता है, चाहे वो वस्तु हो, चाहे वो व्यक्ति हो, चाहे वो स्थान हो, डॉट डॉट कुछ भी हो। यहाँ पर हम जैसे लिखते हैं, मान लीजिए I met many people, मैं बहुत सारे लोगों से मिला, जैसे, जैसे कि अब यहाँ पर मैं लगा दे रहा हूँ, जैसे कि यही हुआ आपका कॉलन, मैं I met many people मतलब बहुत लोगों से मिला, तो यहाँ पर मैंने लगा दिया किससे किससे मिला, अब उसका नाम लिख देते हैं, क्या कि विनीता, अंजलि और कुलदीप, कॉमा लगा लगा के लिखेंगे। क्यों लगा के लिखेंगे? क्योंकि वहाँ पर मैं रुक रहा हूँ। विनीता, अंजलि, कुलदीप, दो चीज़ों में अलग करूँगा तो कॉमा लगाऊँगा नहीं, एक में मिल जाएगा। तो इसी तरीके से अलग करने के लिए और रुकने के लिए कुलदीप, डिम्पल, डिम्पल, इसी तरीके से और एंड शर्मा, ठीक है, ये हो गया। तो जब हम किसी चीज़ की सूची बताने लगे कि मैंने वहाँ पर ऐसा, मैंने वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें खाई, जैसे कि, जैसे कि तो कॉलन लगा कर जैसे खीर पूड़ी ये ये चीज़ें, तो इस तरीके से हो गया। सात नंबर हमारा है, कॉलन के बाद आ जाता है सेमी कॉलन। सेमी कॉलन मतलब अर्ध विराम। यहाँ पर देखिए अल्प विराम मतलब कभी भी रुक सकते हैं, थो, थोड़े में भी अल्प मतलब थोड़ा भी रुक सकते हैं, अर्ध विराम मतलब आधे पे रुके। तो इस तरीके के सेंटेंस के लिए हम अर्ध विराम का प्रयोग करेंगे। इसका चिन्ह इस तरीके से होता है, ये ऊपर एक बिंदी के बाद एक कॉमा होता है, ये इस तरीके से। और इसका जो हमारा उदाहरण होता है, कभी भी हम किसी तरीके से यूज करेंगे तो बहुत बड़ा सेंटेंस होता है। इसको मैं उदाहरण देने की अपेक्षा मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा उदाहरण होगा आपका। चलिए लिख देता हूँ। Meeting was held, meeting was held on twenty five October, twenty five October comma two thousand eight, यहाँ है सेमी कॉलन टू थाउजेंड एट, ठीक है। मीटिंग जो है हेल्ड की गई, रखी गई किस इतनी तारीख इतनी को, ठीक है। अब यहाँ के बाद अलग बोला जा रहा है कि मीटिंग आपकी ट्वेंटी फाइव अक्टूबर दो हज़ार आठ और पंद्रह फरवरी इतना और इतना को हुई, मतलब अब यहाँ पर अलग करने चल रहे हैं। तो यहाँ पर अब फिर से हम लिखेंगे क्या, इधर पंद्रह फरवरी मतलब फिफ्टींथ जनवरी एंड इतना मार्च, जनवरी हो गया, उसके बाद कॉमा two thousand ten, two thousand ten हो गया, एंड इसी तरीके से और भी महीना जो भी बचता है उस महीने को, जैसे मार्च मैंने लिख दिया क्या ट्वेंटी थर्ड, March 2012, यहाँ पर काम लगा सकते हैं। इतना बड़ा सेंटेंस हुआ तो यहाँ पर लगा, मतलब ये आपकी मीटिंग इतने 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 तारीख इतने को हुई, तो यहाँ पर मैंने लगाया। अर्ध विराम मतलब आप आधे पे रुकें जब कुछ इस तरीके से, तो अर्ध विराम आपका हो जाता है। अर्ध विराम के बाद आपका बचता है, एक बचता है आपका सेमी कॉलन हो गया, कॉलन के बाद आपका एपोस्ट्रोफी बचता है। क्या? एपोस्ट्रोफी, आठ नंबर हो गया आपका एपोस्ट्रोफी। क्या हो गया? एपोस्ट्रोफी। एपोस्ट्रोफी का आपका होगा क्या? एपोस्ट्रोफी का आपका जो चिन्ह लगता है वो आपका एपोस्ट्रोफी मतलब दो स्थितियों को जोड़ने के लिए, दो स्थितियों को जोड़ने के लिए, दो चीज़ों को जोड़ने के लिए, जोड़ने के लिए एक शब्द, एक शब्द बनाने के लिए। तो इसका जो चिन्ह होता है इस तरीके से होता है, ऐसे ऊपर से लगेगा, ऐसे इस तरीके से होता है। जैसे आपका कोई भी चीज़ हो सकता है, मान लीजिए कि आपका है यहाँ पर राम बुक, मतलब राम की किताब, राम और किताब को मैच करा दिया गया। इसी तरीके से आप लिख सकते हैं मोहन फादर, मतलब मोहन के पिता। इसी तरीके से कुछ भी आपका के लिए यूज कर रहे हैं, उसके साथ साथ आप वो मान लीजिए आपने लिखा इज नाट लिखा, ये हो गया आपका इज नाट. इज नाट को आपको लिखना है तो इस तरीके से लिख सकते हैं, इजेंट लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? एजेंट हो लिख सकते हैं। या फिर आप इसके बाद यहाँ पर लगा हुआ है अपोस्ट्रोफी आप लिख सकते हैं, मान लीजिए डज नाट। डज नाट को आप कैसे लिखेंगे? डज नाट को क्या लिख सकते हैं? यहाँ पर डज देखिए, डज नाट में आपको क्या करना है कि आपको डजन, ये जो है डजेंट हो गया ये, ठीक है। तो डजेंट और इसी तरीके से बहुत सारी चीज़ें हैं। यू आर है तो इसको लिख सकते हैं क्या? योर, क्या लिख सकते हैं? यूअर.
ठीक, यहाँ पर ये अपोस्ट्रोफी का चिन्ह मतलब दो शब्दों को जोड़ेंगे और उसको एक शब्द बनाएंगे, कम करेंगे अपने बोलने की सुविधा के लिए, लिखने की सुविधा के लिए उसको कम करके उस उसके उच्चारण को, उसकी चीज़ों को हम कम करके अपने सुविधा के लिए मैं कर लूँगा, बाकी वही चीज़ें होंगी। यहाँ पर does not doesn't, you are your हो गया, राम राम मतलब बुक्स, जो राम्स बुक्स हो गई तो यानी books, the books of Ram, इस तरीके से ये बुक ऑफ राम लिख सकते हैं। तो उसको हम द मतलब द को हटाकर, मतलब उसको हटाकर आपको हटाकर राम्स बुक लिख दिए, आपका यूज है, आपका इस तरीके से हो गया। तो ये अपोस्ट्रोफी था। इन सभी का यूजेज हम करेंगे जब कभी आपका punctuation हाई स्कूल में आएगा तो कहाँ क्या यूज होगा आप पढ़िएगा, पूरा सेंटेंस पढ़ने के बाद आपको पता चल जाएगा आखिर कौन सा चीज़ें कहाँ पर यूज होंगी। वो हम हाई स्कूल के जो ग्रामर हल कराएंगे तो उसमें हल कराएंगे। बाकी ये आपका spoken english में था तो मैंने सोचा इसको बता दें। अच्छा लगा तो लाइक शेयर करिएगा, पूरा स्टे अगर रहे हैं तो मैं उसके लिए धन्यवाद देता हूँ। अगर आपने पूरा वीडियो देखा हो तो उसके लिए ज़रूर भी कमेंट कर देना। एक बार अगर आप कमेंट कर देते हैं मैं आप खुश हो जाता हूँ, और अगर आप इसे शेयर कर देते हैं तो आपकी मर्जी, आपकी इच्छा है। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके पहले आप बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दीजिए, क्योंकि हम ऐसी मोटिवेशनल वीडियो और एजुकेशनल वीडियो और यहाँ पर आपको लेटेस्ट अपडेटेड न्यूज़ भी लेते रहते रहते हैं, जो कुछ भी होती है आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ या अदर सब्जेक्ट के रिलेटेड वीडियो जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, उसको ज़रूर चेक कर लेना। वहाँ पर टेलीग्राम चैनल के भी लिंक है, उससे जुड़ करके हमें आप डिस्कशन कर सकते हैं। इसकी पिछली जो बैचेज हैं, जो आपकी क्लासेज हैं, उसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेंस की भी क्लास ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि आपको टेंस का पूरा वीडियो मिलता रहे एकदम बेसिक क्लास से, अच्छे लेवल से। और इसका भी मैं नेक्स्ट पार्ट पाँच अच्छा छठवां पार्ट आएगा, और इसी तरीके से साठ दिन के अंदर हम बहुत सारे इसमें मैटर हम लिखवा देंगे, पढ़वा देंगे, सिखा देंगे। ओके, चलते हैं, नमस्कार, जय हिंद, गुड बाय, फिर मिलेंगे।